दोस्तों welcome back to our YouTube channel the Cricket Trader. देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Pakistan vs Australia टूर के ऊपर। अब पाकिस्तान जा रही है ऑस्ट्रेलिया तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी खेलने के लिए। अभी चार नवंबर से दस नवंबर तक इनके तीन वनडे चलेंगे, उसके बाद इनके टी ट्वेंटी स्टार्ट हो जाएंगे। इस वीडियो में अपन बात करेंगे इनके स्क्वाड के ऊपर, सीरीज में क्या हो सकता है, कौन विन कर सकता है, मार्केट लोड किधर बैठ सकता है और आखिर पाकिस्तान की टीम है तो माफिया का क्या सीन रह सकता है। टीम्स के ऊपर भी बात करेंगे। अभी मैं सीधा चलूं तो स्टार्टिंग डेट टाइम वगैरह आपको पता लग जाएगा, ठीक है। बाकी इसमें शायद ग्यारह एम लिख रखा है, मैंने वहां पे क्रिक्स पे नौ एम देखा था, कोई बात नहीं है, वो तो मेलबोर्न में पहला मैच होगा और हॉटस्टार पे ये आपको लाइव मिल जाएगा। अभी अगर पाकिस्तान की टीम के ऊपर बात करें तो सबसे पहले आपको ओपनिंग में दिखते हैं अब्दुल्ला शफीक। तो ठीक है भाई, बैट्समैन तो बट टेस्ट के हिसाब से अच्छा है, वनडे का इतना बढ़िया बैट्समैन इसको मैं मानता नहीं हूँ, और टी ट्वेंटी में तो भाई बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। उसके बाद में हसीबुल्ला एकदम यंग टैलेंट है, बीस बाईस साल का लड़का है, राइट ही बैट्समैन है और बहुत बढ़िया क्लीन हिटिंग करता है। बट अभी इनको जब मौका मिलेगा बाहर कंट्रीज में खेलने का, बड़ी बड़ी लीग्स में खेलने का, तो भाई एक्सपीरियंस हो जाएगा बड़े प्लेयर्स के साथ खेलने का और बढ़िया ये फ्यूचर है अगर पाकिस्तान के, अगर इनको मौका मिलता रहा। आगे आते हैं बाबर आजम। तो टी ट्वेंटी में तो इनको मौका देने का कोई हिसाब नहीं बनता, ना ही रिजवान को और ना ही बाबर को। मैं ये नहीं कह रहा भाई बाबर आजम बैट्समैन अच्छे नहीं है, ठीक है। हो सकता है आप लोगों को बाबर आजम बैट्समैन या आप उन, उसके फैन भी होंगे, बट भाई बाबर आजम इतना फास्ट नहीं खेलता भाई। टी ट्वेंटी आज का टाइम है ना भाई, बहुत फास्ट क्रिकेट है वो, ठीक है। हो सकता है किसी किसी, मान लो अभी यूएसए में आपका वर्ल्ड कप हुआ टी ट्वेंटी का, ठीक है, तो वहां पे इतने रन्स नहीं आ रहे थे, बट पाकिस्तान, इंडिया, ठीक है, यहाँ पे रन्स बनते हैं भाई। इसलिए अगर बाबर आजम चालीस बॉल पे पचपन साठ रन की पारी खेल के जाएगा तो भाई टीम उससे विन नहीं होगी, ठीक है। रिजवान और बाबर देखो वनडे के अच्छे हैं प्लेयर, बट नहीं भाई टी ट्वेंटी में काम नहीं कर सकते। उसके बाद में कामरान गुलाम, ये बढ़िया प्लेयर है, अभी पिक किया है, काफी दिन से परफॉर्मेंस कर रहा है। डोमेस्टिक में भाई ने इतने रन बनाए भाई, क्या बताऊं आपको, बहुत मैच विन करवा के दिए आपकी टीम को, ठीक है। और अभी इनका सिलेक्शन हुआ तो देखते हैं इंटरनेशनल में क्या कर पाते हैं। सलमान आगा आप सभी जानते हो, बेहतरीन ऑलराउंडर, ऑफ ब्रेक बॉलिंग करता है। आमिर जमाल बहुत बढ़िया ऑलराउंडर है भाई, ठीक है। इन बंदों पे भाई विश्वास किया जा सकता है, अगर टीम इनको मौके देगी ना तो मैं बोल रहा हूँ भाई बहुत जबरदस्त प्लेयर है, ठीक है। उसके बाद अराफत मिनास भाई एकदम यंग टैलेंट, और जो अभी एशिया का इमर्जिंग कप हुआ था उसमें बंदे ने बहुत जबरदस्त बैटिंग की थी, बहुत एक तरफा प्रदर्शन किया था। तो अभी तो शायद पहले मैच में ऐसे मौका नहीं मिलेगा इनको, बट टैलेंट बहुत गजब है। शाहीन आफरीदी आप सभी जानते हो, ठीक है। और नसीम शाह बढ़िया बॉलर है, ये भी शाहीन आफरीदी भी बढ़िया बॉलर है। हारिस राउफ, ये भाई मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, ठीक है। ये जब भी आए तो सेशन यस कर लिया करो चाहे साम, सामने वाली टीम के, बिकॉज इतने रन्स देता है भाई। हो सकता है देखो किसी एक आध मैच में ये बढ़िया से बॉलिंग भी करके दे दें, विकेट्स भी निकाल दे, रन्स भी कम दे दे, ठीक है। माफिया का बंदा है भाई, पर्ची प्लेयर है, क्योंकि देखो इतना मतलब एकदम आपकी टीम की सिचुएशन जब मैच एक बॉल पे डिसाइड होता ना, वहां पे भाई वाइड डाल देगा बंदा, ठीक है। तो ऐसे प्लेयर्स के ऊपर तो भाई आप सब समझ सकते हो। सैम अयूब, इसको ओडीआई में मौका मिलेगा और ओपन करेगा, ठीक है। बढ़िया लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, मार के खेलता है, इंटेंट इनका साफ है भाई कि तेज खेलेंगे, ठीक है। मोहम्मद हसनैन राइट आर्म का फास्ट बॉलर है और डोमेस्टिक में अभी काफ़ी विकेट ले रहा है, ठीक है। तो इनको फर्स्ट मैच में मौका मिल जाएगा। फैजल अकरम की बात करें तो चाइना मैन लेग स्पिनर, अभी तो मौका नहीं मिलेगा, बट ठीक है, बॉलर अभी बहुत मतलब एक्सपीरियंस नहीं है भाई, उम्र भी कम है और इनको जब मौका मिलेगा तो कुछ ना कुछ देखो, वैसे भी स्पिनर मेरे को इतने खास कोई और लग नहीं रहे फ्यूचर में पाकिस्तान के, तो ठीक है फैजल अकरम ठीक है, बॉलर बढ़िया है। इरफान खान निजाई की बात करें तो ये भी बढ़िया ऑलराउंडर है, बढ़िया इंटेंट के साथ खेलता है और फास्ट मार के खेलता है लड़का, ठीक है। कैप्टन की बात करें तो बाबर आजम कैप्टनसी से हट गए हैं और मोहम्मद रिजवान शायद कैप्टनसी कर रहे हैं। तो बाबर की कैप्टनसी पे भी काफ़ी विवाद हुआ था, इन्होंने रिजाइन भी दे दिया, ठीक है। क्या हो रहा था कि पहले इनकी कैप्टनसी में ना सिर्फ इनके जो बंदे थे या इनकी जिनके साथ बनती थी वही टीम में रहते थे, ठीक है। ऐसी अपन तो क्या कह सकते हैं, बट ऐसा इनके न्यूज़ चैनल, ठीक है, इनके यूट्यूबर वगैरह सब बोलते थे, तो इन्होंने लास्ट में फिर रिजाइन ही दे दिया। तो अभी बात कर लेते हैं टीम के ऊपर नेक्स्ट। देखो अब वैसे तो पाकिस्तान आज तक मेरे हिसाब से ऑस्ट्रेलिया में सीरीज विन ही नहीं की होगी, सीरीज क्या एक भी मैच विन नहीं की होगी, मतलब ओडीआई का, ठीक है। वनडे में ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया को नहीं हराया इन्होंने आज तक, बट देखो अनप्रेडिक्टेबल गेम होता है बिल्कुल क्रिकेट, और माफिया का तो जरूर से सीन रहता है पाकिस्तान के मैचेस में। और अभी इंडिया वर्सेज न्यूजीलैंड की भी सीरीज देख सकते हो आप, ठीक है। तो कोई भाई मतलब सौ परसेंट श्योर कुछ नहीं हो सकता क्रिकेट में, क्रिकेट में कुछ भी हो सकता है, एकदम अनप्रेडिक्टेबल गेम है। और इंडिया वर्सेज न्यूजीलैंड में कोई नहीं सोच सकता था भाई तीन जीरो से टेस्ट इंडिया इंडिया में हार जाएगा। तो कुछ चीज़ें होती हैं भाई, इसके पीछे कुछ करवाई जाती हैं, कुछ हो जाती हैं। अभी गंभीर के बारे में इतनी बड़ी बड़ी बातें चला रखी थी, तो किसी चीज़ की इतनी ज़्यादा हाइप बना रहे हो आप, तो फिर वो कहीं ना कहीं टीम को बैकफायर तो करेगा भाई। लंका में जाके लंका में हार के आए हैं, ठीक है, उससे पहले एक मैच जिम्बाब्वे में भी हार के आए हैं और अभी तीन जीरो से। तो किसी बंदे के बारे में इतनी हाइप बनाओगे तो रिजल्ट तो आपको फिर ऐसा ही मिलेगा भाई। रेट वगैरह भी कुछ ओपन नहीं होगा वैसे ना, बीस पच्चीस रेट ओपन होगा इसका, ये मान लो आप समथिंग। तो देखो मैचेज कलरफुल बन सकते हैं, ऐसा नहीं सोच सकते आपकी मैचेज में कलर नहीं आएगा। अगर बीस पैसे रेट चल रहा है ना भाई, तो ये भी किसी वजह से चल रहा है, ठीक है। ऐसी बात नहीं है कि बीस पैसे में कोई लगाता नहीं। अगर बीस पैसे में यहाँ पे आप पैसा लगा लोगे तो ऐसा थोड़ी है कि आपको एकदम फोकट में पैसा मिल जाएगा, है ना। अब टीम पाकिस्तान की मेरे को बढ़िया लग रही है, ऐसी बात नहीं है कि टीम में कोई कमी है ज़्यादा। हाँ, इतनी परफॉर्मेंस बढ़िया नहीं चल रही टीम की। तो पाकिस्तान का ऐसा है भाई, एक आध मैच में बढ़िया कलर भी ला के दे सकते हैं, और कोई ज़रूरी नहीं होता भाई टीम विन ही हो जाए, ठीक है। अगर कलर ला के दे रही है आपको मैच में तो आपको क्या मतलब है पूरा मैच विन करे यार, टीम से मतलब रखना ही नहीं है भाई, फोकस रखना है पैसा बनाने के ऊपर।
ठीक है। रेट जितना कम हो रहा है तो उसके अकॉर्डिंग आपका लॉस कट भी आसानी से हो जाएगा। बीस पैसे में खा रहे हो आप मान लो ऑस्ट्रेलिया को, तो चालीस पैसे आते ही अपना लॉस कट तो कर सकते हो, चालीस पचास पैसे का रेट कभी भी आ जाएगा, ठीक है। इतने स्ट्रेट मैचेस नहीं होने वाले। ऑस्ट्रेलिया की टीम के ऊपर बात कर रहा था तो जैक फ्रेशर एकदम क्लीन हिटर बंदा है और बहुत बढ़िया मार के खेलते हैं। अभी कुछ मैचेस हुए हैं इसको वैसे इंटरनेशनल के, और काफ़ी लीग्स में इसको देखा होगा आपने, बहुत बढ़िया क्लीन हिटिंग करता है। मैथ्यू शॉर्ट ये बंदा भी अभी फॉर्म में चल रहा है, इनफॉर्म बैट्समैन है और पिछले कुछ दिनों में डोमेस्टिक में भी अच्छा किया है और कुछ जगह मैचेस में अच्छा भी करके स्टीव स्मिथ कोई बताने की जरूरत नहीं है, लाबुशाने कोई बताने की जरूरत नहीं है, जोश इंग्लिस ये बढ़िया विकेट कीपर है भाई और इंटेंट के साथ खेलता है। इंडिया के खिलाफ तो हमेशा ही रन करके देगा आपको। ग्लेन मैक्सवेल, ठीक है, ये भी बढ़िया सिलेक्शन हुआ है। स्टोइनिस मेरे को इतना खास पसंद है नहीं। पैट कमिंस एक नंबर के कैप्टन है और बहुत बढ़िया बॉलर है। एडम जंपा बहुत जबरदस्त बॉलर बॉलर है। हेजलवुड भी बढ़िया बॉलर है। स्टार्क बहुत बढ़िया बॉलर है। सीन अबोट बढ़िया ऑलराउंडर है, ठीक है, बॉलिंग से भी ठीक ठाक कर देते हैं बट बैटिंग इनकी बहुत जबरदस्त है, ठीक है। कूपर कॉनली को वगैरह इनको मौका नहीं मिलेगा फर्स्ट मैच में तो। आरोन हार्डी बहुत बढ़िया ऑलराउंडर है भी, बट देखते हैं, ठीक है, प्लेइंग इलेवन क्या, वैसे तो प्लेइंग इलेवन इनकी ठीक है, मौका मिलेगा, देखो इसको नहीं मिलेगा, ठीक है, कूपर को। इसके बाद में बात करें तो हेड वगैरह तो इसमें है ही नहीं, ठीक है, हेड अभी शायद छुट्टी पे है। और बात करें अगर सीरीज के प्रेडिक्शन के ऊपर तो देखो सीरीज कलरफुल हो सकती है, ऐसा कुछ नहीं है कि एकदम सीरीज स्ट्रेट हो जाएगी। मार्केट लोड भी ऑस्ट्रेलिया पर बन जाएगा, ठीक है। अगर ये मान लो ऑस्ट्रेलिया एक दो मैचेस में सीधा विन कर रहा ना, एक मैच दो मैच सीधा विन कर दिया, तो फिर उसके बाद उस टीम पे लोड बहुत ज़्यादा हो जाएगा, मार्केट लोड, ठीक है। छोटे रेट में भी पैसा लगना स्टार्ट हो जाता है, बहुत सारी फिक्सिंग हो जाती है फिर उस केस में। तो वो सब अपन लाइव मैच में डिसाइड करेंगे किस टीम के साथ जाना है, बट सीरीज मेरे को अभी पसंद है कलरफुल होनी, ठीक है। चलिए दोस्तों अभी के लिए मैं करता हूँ वीडियो को एंड, और कोई भी आपका क्वेश्चन हो या आपका सजेशन हो या आपको कौन सी टीम विन होना पसंद है या सीरीज आपको कैसी होना पसंद है, तो आप कमेंट बॉक्स में भी मेरे को आके बता सकते हो। टेलीग्राम पे भी कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो।